गुर्देव गरजी की परिकर्मा की महें हें उद्धेव Mayk vocês और परिकर्मा करते समय कौन से नियम पालन करें जिससे परिकर्मा में कोई दुटी ना करके ग्रियराज महाराज की व्रत्ति ब्रजवास्यों में प्रगट के और श्वयम गिरीराज स्वरुप में प्रगट होकर कहा मैं गिरीराज हूँ और भोगार होगा और उसी समै भगवान ने गिरीराज जी की परिक्रमा पूरे ब Weiter ब्रजवासें से कराए यह जो 21 किलो मिटर में गिरीराज महाराज बिराज माण है ये साक्षा स्री कृष्ण वपू है पतलब ये शिला सा यहां से कभी ले नहीं जाए जाती ब्रज के बाहर कोई गिरीराज जी किस शिला कभी भूल ना करे ले जाने की नहीं महत अपराद लगता है और यहां जो परिक्रमा दे जाती है तो दाहिनी तरफ गिरीराज जी होते हैं पूरी परिक्रमा जब हम परिक्रमा देंगे तो दाहिनी तरफ आराद जिद्यों गिरीराज जी होते हैं तो इधर लगशंका न करे इधर थूंके नहीं इधर कुला न करे लगशंका कुला बाई तरफ करे और पूरे गिरीराज जी में मौन परिक्रमा दे या नाम की इरतन करे बीच में कोई प्रपंच की बात न करे कोई नसा न करे जैसे अग्यानी जन है नहीं जानते हैं तो मसाला खा लिया या बीडी सिगरेट पी ऐसा नहीं परिक्रमा मतलब पूजा हो र परिक्रमा दो क्योंकि पूजा में जूता पहन के थोड़ी जाते हैं तो हम गिरीराज जी की परिक्रमा कर रहे हैं नंगे पैर करें दाहिनी तरफ कोई लगशंका मलमूत्र का कुलादी का त्याग न करें बाई तरफ करें और मौन व्रत धारन करते हुए नाम जब करें या अलोकिक धाम सिधाम ब्रंदावन चिदाननद धाम है गिरी राज जी है बर्शान्या है 84 को स्की ब्रज की परिक्रमा है इस भगवत प्राप्ती के लिए शावधानी पूर्वक परिक्रमा दी जाए ये साक्षाद भगवत सुरूप हैं गिरीराज जी महाराज जो भी कामना अगर की जाती है और गिरीराज जी की प्रदिक्षणा दी जाए भाव से तो लाखों की कामनाएं पुर्ण कर दी गिरीराज जी ने लाखों की करते रहेंगे पर भाव पुरुवक होना चाहिए अपराज बीच में ना बने तो संपुर्ण कामनाओं को पुर्ण करने में समर् देनु शुरतर शुरूप से गिरीराज जी महाराज जैसे कल्पतरू के नीचे चला जाए जो चाहे वो प्राप्त हो जाता है जैसे काम धेनु से जो चाहे वो प्राप्त हो जाता है ऐसे गिरीराज महाराज से प्राप्त हो जाता है हमारे ब्रज के मुकुट मनी हैं आश्रम है, तो हम वहां लगशंका नहीं करेंगे, हम सोचेंगे, हां बैठ सकते हैं, तनादी एक जगा पर बैठ के, हां हां, वो तो कर सकते हैं, अगर कुछ पीछ में, रस्ते में, जैसे परिकर्मा लंबी है, कुछ पा सकते हैं, हाँ इधर बाईं तरफ बैठकर गिरी राजी की इस साइड में बैठकर खाएं पियें एक उल्ला करें लगुशंका करें क्योंकि 21 किलो मिटर के यात्रा होती है ना तो हाँ ऐसा कर सकते हैं क्या पादुका आदी में भी परिकर्मा हो सकती है नहीं पादुका पहन करके नहीं हो सकती है बिलकुल नहीं पादुका पहन करके कहीं पूजा होती है क्या पूजा ग्रह में हम पादुका पहन के थोड़ी जाएंगे तो ऐसे इस शमय जब परिक्रमा दी जाती है तो हम पादुका पहन करके कहीं परिक्रमा नहीं होती है। जा सकते हो। अमानों गिरीराज जीसे कुछ वृत्जन होते हैं की उमर हो गई है। चलनी पारे। हां तो फिर उसमें तो अगर यहां ना भी आवे तो भी परिक्रमा का फल मिल जाएगा यह तो गिरीदाजी आने की बात है मालो हजार कोष्ट दूर है और गिरिराजी का दर्सन कर चुका है एक बार प्रदक्षणा एक बार कर चुका है और ब्रद है तो दस मिनट बेट कर एकांत भाव में आया एक आगरता पुरुआ को प्रणाम करके प्रदक्षणा सुरू कर दी मानसिक तो उसको वही फल मिलेगा यह भी बात है पर इतनी एक आगरता सिध्य पुरुषों में होती है अमन तो एक सेकेंड में कितना चंचल है कहां से कहां पहुत जाता है पूरी गिर्राजी की परिक्रमा पूरी एक आगरता से गर मानसिक दे दी जाए तो वह भी प्रगट परिक्रमा का ही फल परदान पर बड़े भागेशाली जिसे अप सरीर ब्रद्ध है या सरीर में दब नहीं है चलने की तो गाड़ी में बैठ करके मुतलब रिक्षा गाड़ी नहीं होती तो दर्शन है देखो इसमें खास बात जब हम कष्ट सहकर स्रम पूर्वक परिक्रमा करते तो हमारे पाप नस्ठ हो हमें जो दुख मिलता है हुमारे पाप कर्म है इसलिए कष्ट पूर्वक के साधना की गई है नंगे पैर ब्रज 84 कोस की परिक्रमा अब जैसे 84 कोस की परिक्रमा अपने लोगों ने लगाए तो कोई पादुका थोई पहनी है शावधानी रखी गए तो यह कष्ट पूर्व बक्तप है जिससे भगवान प्रशन होते हैं हमारे पापनष्ट होते हैं अब फिर सामर्थ नहीं है तो ऐसे तो आज कल प्राया सामर्थ हिंता ही प्रगठ हो रही जूता मोजा कार और इसमें जो है ना तो वो कोसिस करेंगे पैदर चलने की थोड़ी वो तो कार से ही देख निश्चित निश्चित बहुत करपाल गिरी राजी महराज हैं कोई केवल दर्शन कर रहा है कोई गाड़ी से केवल दर्शन करके आया वो भी भागशाली पर परिक्रमा की तुलना नहीं हो सकती जो नंगे पैर परिक्रमा गिरी राजी की लगा रहे हैं उनकी तुलना सिनत कर रहे हैं वो तृति भी कर रहे हो ठीक नहीं है अरे कम से कम पाँ oxygen गंटे गी राजजी की परिक्रमा लगी करो तो पांच घंटे नाम जब करो पांच घंडे तो कोई नसा मत ओ Watch गंदी बात लेते हैं वह क्या है कि वह दो दो तीन तीन जो परिक्रमा करते हैं जूता नहीं पहनते वह कपड़े की पट्टी बांते क्योंकि घाओ हो जाते हैं तो उस घाओ की स्थिती में भी उनको अपने नियम पूरे करने तो वह कपड़े की पट्टी बान ले या उनके कपड़े का उनका उद्देश जूता पहनना नहीं है उनका उद्देश है कि हमें गिरियाजी की प्रदिक्षना देनी है पर अब पैरों में घाव हो गया पहले अधिकतर हर जगे रज होती थी परिक्रमा में अब प्राया किंग कंकिरीट वाली ये रोड है तो बहुत गरम होने पर फित् कि अधारन कर लिए उनका निशेधात्मक नहीं है हम खास बात उनके लिए कभी कभी कर रहे हैं तो नंग वह कोई जूता नहीं पहनते मरज इसमें एक कोशें निशेद के हैं कि नहीं तो आधना के मोजा और जूता दोनों पादुगा के अंतर्गत ही आते हम जब श्री जी के सामने निशेद की हैं कि नहीं तो आराधना के मोजा नहीं अब जैसे वही मोजा पहन कर लगशंका की है आपने वही मोजा पहन कर के आप अन्यत्र भी अब वही मोजा पहन कर ठाकुर जी के सामने मुझे तो अच्छा नहीं लगेगा हाँ भाई एकदम ऐसी परिस्तिती है तो नए मोजा जो लगशंका सोचाज में नहीं है और वो पहने हो तो बात अलग है जिसे गुरुजन बयोब्रद बीमार सरीर तो धारण के पर नए मोजा वो मोजा पहन कर वो बातरूम नहीं जाएंगे हाँ अगर कोई ऐसी परिष्टिती है तो ऐसा नए मोजा पहन करके फिर ऐसा कर सकते हैं पर हमें लगता है कि अगर सरीर काम कर रहा हो रोगी ना हो तो कश्ट पूरुव गिरिराज जी या ब्रंदावन की परिक्मा लगानी चाहिए जिसमें नंगे पैर हो तो और अच्छा है जैसे बिहारी जुराधावल्लवजु के दर्शन के लिए है तो हमें तो नहीं लगता कि कोई श्रदावान उनके सामने वो ही मोजा पहन कर जाएगा जो बाथरूम में जो सोचादी या जो अन्यत्र पहने जाते हैं वहां तो नंगे पैर जाना चाहिए नहरी के बाहर उता करने जा रहे हैं धाम के दर्शन करने जा रहे हैं और हम ऐसा सोचे उचित तो यह है कि हम सर के बल चल नहीं पाएंगे नहीं यहां सर के बल चले हमारी प्रिया प्रितम की राजधानी है हमारे प्रहू का धाम है जैसे हम अपने गुरु द्वारे में अपने गुरु जनों क कि यहां अत्यंत दैन ही होके जाते हैं तो गुरु के परम गुरु भगवान भी राजवान है तो हम बड़े भाव से जाएं पर बकाया जिनका शरीर ऐसा नहीं है वो नवीन मोजे धारण कर ले जो बात्रूम और श्रवचाले में प्रयोग नहीं किये गए जैसे आपने बोल उसके नहीं उतराने हैं क्योंकि उसका सरीर बहुत कमजोर है और इतनी देर में ठंड में युक्त हो जाएगा तो पीड़ा पहुंचाए लेकिन जवान है तो बिल्कदाब पहन करके नहीं आना आप नंगे पहराईए और आप कष्ट सहिए यह प्रणाली पवित्र होने के अब जिसे व्रद्ध मूर्ती है अब उसको आप कर दो कि मोजा उतार दो थंडी लग सकती नीचे से उनको जुखाम हो सकता है लेकिन जवान आदमी से सकता है जवान आदमी को तप करने का उशर है तो इसलिए हमने दो को चुट दी है एक छोटा बच्चा और एक वयोब्र ृद्रोगी शरीद अन्यता सांब मोजा रही थोकर के ही श्रीजी के दर्शन करें या गुरुजी के दर्शन करें या तो परिक्रुमा столько है कि परिक्रमा पूरी क्यों वह चोटी ऐसको मैं कर सकते हैं कि आ clear अधो तो एक पड़ीप्र पूरी जिनका साथ ने दे रहा थोटा-थोटा करके कर सकते हैं प्टीन बार कर सकते हैं चार बार कर सकते हैं बड़े नियति स्थाने जिन है चानल लगा दी कि हमारी परिक्रमा यहां से यहां तक हुई अगली बारा यहां से यहां तक कर लिया फिर यहां से यहां तक कर लिया तो ऐसे पूरी परिक्रमा कर सकते हैं कर सकते हैं